हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको class 11 subject micro economics chapter number 3 consumers equilibrium में utility analysis topic concept of utility, measurement of utility, relationship of TU and MU and law of diminishing marginal utility को कराने जा रहा हूं। स्टूडेंट्स, ये चैप्टर थोड़ा लेंथी है, इसको मैंने दो वीडियोस में बना के आपको दूंगा ताकि आपको इस चैप्टर को अच्छी तरह से समझने में आसानी रहे। तो हम सबसे पहले आज जो इसके टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है utility. So concept of utility का मतलब मैं आपको समझाता हूँ। Utility refers to the satisfaction derived from the consumption of a commodity. मतलब एक कमोडिटी को कंज्यूम करके आपको कितनी सेटिस्फेक्शन मिलती है उसको हम क्या बोलते हैं, Utility. तो इसको अगर हम सिंपल तरीके से बात करेंगे तो utility refers to want satisfying power of a commodity. For example, किसी एक प्रोडक्ट में हमारी ज़रूरत को पूरा करने के लिए उसमें कितनी ताकत है या वो कितनी तरीके से जल्दी हमारी सेटिस्फेक्शन को ला सकती है, हमें मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन दे सकती है, उसको हम क्या बोलते हैं, Utility. Utility फॉर एग्जांपल, मेरे हाथ में ये पेन है, अगर ये चलता नहीं है तो मुझे इस पेन की Utility ज़ीरो है। फॉर एग्जांपल, मैं खाना खा रहा हूँ और मुझे वो टेस्ट ही नहीं लग रहा तो मुझे उसकी Utility नहीं मिल रही। फॉर एग्जांपल, मैं बाइक चला रहा हूँ, मैं स्कूटर चला रहा हूँ, मैं गाड़ी चला रहा हूँ और वो ख़राब हो जाती है और मेरे को मेरे डेस्टिनेशन तक नहीं पहुँचा पा रही, तो मुझे उसको ख़रीदने का या उसको इस्तेमाल करने का कोई फ़ायदा नहीं, उसकी कोई Utility नहीं मुझे मिल रही। तो utility refers to the want satisfying power of a commodity, right students. तो Utility आगे मैं आपको बताता हूं कि Utility को मेजर दो तरीके से किया जा सकता है। एक तो है कार्डिनल मेजरमेंट ऑफ Utility, दूसरा है ordinal measurement of utility. So cardinal में है गिवन बाय इकोनॉमिस्ट मार्शल, ये इकोनॉमिस्ट मार्शल ने इसकी थ्योरी दी है, और जो ऑर्डिनल Utility है उसको इकोनॉमिस्ट हिक्स ने एक्सप्लेन किया है। बट इस चैप्टर में हम कार्डिनल के हिसाब से ही बात करेंगे, पर इन दोनों का मतलब आपको मैं समझा देता हूं। Cardinal measurement of utility means that utility can be measured in terms of the cardinal numbers और यूनिट्स लाइक 1 2 3। तो ये कार्डिनल में हम उसको 1 2 3 करके इस्तेमाल करके बता सकते हैं। और दूसरा ordinal measurement of utility means that utility can only be ranked high और low and can utility can be can only be ranked, that is high or low, and cannot be expressed or measured in terms of unit like 1 2 3. तो हिक्स साहब क्या कहते हैं, इकोनॉमिस्ट हिक्स कहते हैं कि जो Utility है वो 1 2 3 नंबर के हिसाब से नहीं दी जा सकती, उसको हम कंपेयर कर सकते हैं हाई लो, बढ़िया, ज़्यादा बढ़िया, बहुत बढ़िया, उस तरीके से, ठीक है जी। सो कंपेयर करके वो बताई जा सकती है, उसको ऑर्डिनल कहते हैं। अब मैं आपको समझाता हूँ Total Utility और मार्जिनल Utility क्या होती है। तो आपको इससे पहले Utility मैं समझाऊं, इससे आगे कराऊं, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं, यूनिट ऑफ मेजरमेंट। जो Utility का unit, utility, utility का यूनिट ऑफ मेजरमेंट है उसको हम बोलते हैं यूटिल्स, यूटिल्स, ठीक है जी। जैसे वेट हम किलोग्राम में करते हैं, लिक्विड को हम लीटर्स में मेजर करते हैं, लेंथ को मीटर में मेजर करते हैं, उसी तरह Utility को मेजर करने का जो पैरामीटर है उसको यूटिल्स बोलते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब मैं आपको इसको समझाता हूँ। Utility, total Utility क्या होती है। Total utility, it is the sum total of utility derived from the consumption of all the units of commodity. आपने जितने यूनिट्स कंज्यूम किए हैं उससे सारी सेटिस्फेक्शन, टोटल सेटिस्फेक्शन जितनी आपको मिली है, जितने यूटिल्स मिले हैं, उसको हम क्या बोलेंगे, Total utility। अब दूसरा है marginal utility. It refers to the additional utility on account of the consumption of an additional unit of a commodity. Right students, मतलब जितना एडिशनल यूनिट मिला है मुझे एक और एडिशनल यूनिट कंज्यूम करने पे उसको हम क्या बोलेंगे, मार्जिनल Utility। तो मार्जिनल Utility निकालने का फॉर्मूला है MU nth term का is equal to total unit utility of N minus T U N minus one. इसको इलस्ट्रेट करते हैं। 1 2 3 4 5, मान लीजिए ये 5 यूनिट मैंने कंज्यूम किए हैं, मुझे पहले से 100 यूनिट टोटल Utility मिली है, दूसरा कंज्यूम करने पे टोटल Utility मेरी 190, तीसरे पे 270, चौथे पे 340 और पांचवा यूनिट कंज्यूम करके 400 यूटिल्स मिले। बट हर एडिशनल यूनिट, अ, म-, निकालने के लिए हर एडिशनल यूनिट कंज्यूम करने पे कितनी एडिशनल Utility मिली है वो मैं पिछले यूनिट से माइनस कर दूंगा। फॉर एग्जांपल पहले के यूनिट को कंज्यूम करके इससे प्रीवियस तो कोई नहीं था, तो 100 में से माइनस जीरो करके क्या आ गया, 100 आ गया। 190 में से 100 माइनस कर दिया तो 90 आ गया। 270 में से 190 इसका प्रीवियस वाला माइनस कर दिया तो 80 आ गया। 340 में से इससे प्रीवियस वाला माइनस कर दिया तो क्या आ गया, 70 आ गया। तो इसी तरीके से फिफ्थ यूनिट की भी निकाली जा सकती है। तो इसलिए टोटल Utility पहला यूनिट कंज्यूम करके हम कह सकते हैं 2 है, दूसरा यूनिट कंज्यूम करने पर टोटल Utility 190 है, बट दूसरा एडिशनल यूनिट कंज्यूम करने पे मुझे मार्जिनल Utility कितनी मिली, वो 90, because 190 में से 100 माइनस कर दो तो 90 ही रहेगा ना। तो इसी तरीके से हम सारे यूनिट्स की एडिशनल Utility कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट स्टूडेंट्स। तो इसको हम उस तरीके से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए जैसे आपको बहुत भूख लगी है और आप खाना खाने बैठे हो, पहली चपाती खाई तो आपको सबसे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिली, दूसरी चपाती में आपको सेटिस्फेक्शन लेवल थोड़ा कम होता जा रहा है और तीसरी पे और कम होता जा रहा है, चौथी पांचवी में सेटिस्फेक्शन लेवल और कम होता जा रहा है, लेकिन टोटल Utility आपकी बढ़ती जा रही है। टोटल Utility फॉर एग्जांपल यहाँ मैं कमोडिटी एक्स की को चपाती मान लेता हूँ, तो पहला चपाती खा के आपको 100 यूनिट्स यूटिल्स मिल रहे हैं, दूसरा यूनिट, अ, चपाती खा के आपको टोटल Utility कितनी मिल गई, 190 यूटिल्स, तीसरी चपाती खा के आपको मिल गई 270 यूटिल्स, चौथी चपाती खा के 340 और पांचवी चपाती खा के 400 यूटिल्स मिल गए। और इसको माइनस करके अगर आप देखेंगे तो उतनी आपको additional utility that is marginal utility मिलती जाएगी। राइट स्टूडेंट्स, तो मैंने पांचवें तक ही किया क्योंकि आप लोग पांच चपाती बहुत होती है बेटे, पांच चपाती तक ही खा पाओगे, उससे आगे ठीक है जी, आगे खाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। चलो आगे डिस्कस करते हैं। तो अब मैं इस, जो Total Utility और मार्जिनल Utility की डायग्राम भी बनाई है, तो ये देखिए ये एक इंटरेस्टिंग तरीके से है, उस, उसी टेबल को, उसी शेड्यूल को जो पीछे हमने डिस्कस किया है उसको देखते हुए मैं आपको समझाता हूँ। उसी से मैंने ड्रॉ किया है। एक ये है हमारा Total Utility का कर्व और ये है मार्जिनल Utility की कर्व। ध्यान से देखिए, Total Utility जैसे जैसे हमारी बढ़ती जा रही है, मार्जिनल Utility धीरे धीरे कम होती जा रही है। नेचुरली ये बात फिर वही वहीं पे लागू होती है ना, वैसे ही जैसे मैंने आपको बताया कि आपको भूख लगी है, आप जैसे जैसे चपाती खाते जाते हो आपका पेट शांत होता जाता है, भूख शांत होती जाती है और एडिशनल चपातियाँ खाते जाते हो जब आप एक से के बाद दो, दो के बाद तीन के बाद चार, तो आपकी मार्जिनल Utility धीरे धीरे कम होने लगती है। राइट स्टूडेंट्स, अब इसके बाद हम डिस्कस करेंगे relationship between TU and MU, Total Utility और मार्जिनल Utility का रिलेशनशिप क्या है। Total Utility और मार्जिनल Utility का रिलेशनशिप मैं दोबारा आपको आपकी चपातियों पे आऊँगा। ओके जी, तो पहले आपने मान लीजिए जीरो चपाती नहीं खाई, जब कुछ नहीं खाया तो कोई Utility नहीं मिल रही थी, तो मार्जिनल Utility तो वैसे भी इन्फिनिटी है या इसमें तो कैलकुलेट होगी ही नहीं, मैं डैश कर दिया मैंने इस पर, ठीक है जी। चलो इसको इन्फिनिटी वर्ड भी नहीं लिखते, डैश कर दो, ब्लैंक ही रहेगा ये। ओके, पहली चपाती, दूसरी चपाती, तीसरी चपाती, चौथी चपाती, पांचवी और फिर छठी चपाती। पहली चपाती आपने खाई, पहली रोटी आपने खाई तो आपको आठ यूटिल्स मिले। दूसरी चपाती खाई तो आपके टोटल यूटिल्स हो गए चौदह। तीसरी चपाती खाई तो टोटल यूटिल्स हो गए आपके अठारह। ठीक है जी, पहली चपाती जब आपने खाई स्टूडेंट्स तो आपको आठ यूटिल्स मिले और मार्जिनल Utility आठ ही थी, आठ में से प्रीवियस वाला माइनस कर दो जीरो तो आठ आ गया। दूसरी चपाती खा के आपको टोटल यूटिल्स चौदह मिले, बट चौदह में से पिछले चपाती के माइनस कर दो तो कितने यूटिल्स मिले आपको एडिशनल, सिक्स, वेरी राइट। तो थर्ड चपाती खा के आपके एडिशनल यूटिल्स कितने हुए, चार हुए, क्योंकि तीन चपातियां खा के आपका पेट, आपकी भूख अब थोड़ी कम हो गई है, शांत हो गई है। अब धीरे धीरे आपको चपातियों से उतनी Utility नहीं मिलेगी और खा के जितनी आपको पहले या दूसरे में मिल रही थी। अब चौथी चपाती खाई तो अब आपका पेट एकदम शांत, पूरा फिट हो गया, फिट फाट केस हो गया। अब ये बीस यूटिल्स खा लिए और अब यहाँ पे अब आपने बोला बस, अब बस दो यूटिल्स मिले, अब आपको ज़्यादा सेटिस्फेक्शन नहीं मिली, लेकिन आपके माता जी ने आपको पांचवी चपाती भी दी, खा ले मेरा बेटा। तो आपने कहा चलो कोई बात नहीं, माँ खिला रही है प्यार से तो खा लेते हैं, पर आप ना भी खाते तब भी आपकी Utility नहीं बढ़ती, आपका सेटिस्फेक्शन लेवल वही रहना था, आपका पेट संतुष्ट हो चुका था, आप नहीं भी खाते तभी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसलिए आपको उससे एडिशनल Utility नहीं मिली, आपकी Total Utility उतनी की उतनी ही रही, तो मार्जिनल Utility यहाँ पे आ गई जीरो। बट अगर ज़बरदस्ती आपने सिक्स चपाती खाई तो भाई साहब you will vomit out, definitely आप वॉमिट आउट कर दोगे, और 18 में से पिछली Utility माइनस कर दो तो आपका एनर्जी लेवल डाउन हो जाएगा, मतलब मार्जिनल Utility नेगेटिव हो जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, समझ गए मेरी बात? मतलब पहली चपाती खाई 8 यूटिल्स मिले, दूसरी चपाती खाई टोटल यूटिल्स 14 हो गए, तीसरी चपाती खा के 18 यूटिल्स हो गए, चौथी में 20, पांचवी पे आपका बिल्कुल Utility नहीं बढ़ी और छठे में वो नेगेटिव चलेगी। तो यहाँ रिलेशनशिप समझने की ये बात है, इसकी फाइंडिंग्स क्या है कि total Utility क्या होती है, it is the summation of marginal Utility. जितनी जितनी मार्जिनल Utility आपको हर एडिशनल चपाती खाने पे मिल रही है, इसका यदि हम समीशन कर दें तो वो आपकी total Utility बन जाती है। ओके जी, जैसे 8 और 14 दूसरी चपाती में, ठीक है जी, 14 में 4 ऐड कर दो, 18 तीसरी चपाती में, चार, अ, 18 में से 2 और ऐड कर दो तो चौथी चपाती खा के 20, पांचवी में तो आपको एडिशनल कुछ भी नहीं मिल रहा था तो total Utility 20 रही। और छठी चपाती में माइनस टू यूटिल्स हो गए थे तो आपकी नेगेटिव होकर फिर वो 18 हो गई। तो T U increases so long as M U is positive, T U increase होती रहेगी जब तक MU पॉजिटिव है। TU बढ़ रही है ना, total Utility बढ़ रही है जब तक आपकी ये पॉजिटिव में जा रही है marginal Utility. Third point, when M U is zero T U is maximum. जब आपकी मार्जिनल Utility जीरो हो जाती है तो total Utility क्या है, मैक्सिमम, इससे ज़्यादा आगे नहीं बढ़ सकती। So marginal decreasing marginal Utility implies that T U is increasing at a decreasing rate. मतलब वो कहने का ये मतलब है कि ये जो डिक्रीजिंग रेट ये ब-, बता रहा है कि जो आपकी TU है वो डिक्रीजिंग रेट पे बढ़ रही है, है ना इंटरेस्टिंग। मतलब कि ये जो डिक्रीजिंग MU है, ये जो कम होती जा रही MU, ये दर्शाती है कि आपका जो total Utility बढ़ रही है वो डिक्रीजिंग रेट पे है, वो धीरे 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 कम होती जा रही है, लग रहा है बढ़ रही है और नेचुरली बढ़ भी रही है, बट उसका डिक्रीजिंग रेट पे बढ़ रही है वो। राइट स्टूडेंट्स, ये था relationship of T U and M U. अब मैं आपको, आपको इसको एक ग्राफ से समझाता हूँ, एक डायग्राम से समझाता हूँ। ये मैंने दो डायग्राम्स बनाई हैं, बिल्कुल पैरेलल हैं, राइट जी, बिल्कुल पैरेलल मतलब एक दूसरे के नीचे बनानी है आपको भी, तभी आप इसको अच्छी तरह समझ पाओगे। तो देखिए यहाँ पे आपका ये पहले TU की मैंने बनाई, TU धीरे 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 बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा, यहाँ आके मैक्सिमम हो गया। और स्टूडेंट्स नीचे देखिए, जहाँ आपका TU बढ़ता जा रहा था वहाँ पे क्या हो रहा है, MU धीरे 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 ये कम होके जीरो हो गया। जहाँ पे वो मैक्सिमम है यहाँ वहाँ पे TU आपका, अ, सॉरी MU क्या आ जाएगा, जीरो। जहाँ पे आपका TU maximum है MU क्या आ जाएगा, जीरो। और जैसे ही TU डिक्लाइनिंग पे आया MU आपका नेगेटिव पे चला जाएगा। ठीक है जी, राइट स्टूडेंट्स। आप ये बहुत सिंपल है डायग्राम बनाना, आप ये मत सोचना कि ऐसे आप बुक में भी है, सर ने भी पहले ही बना के रखी है, ये पता नहीं कितने मुश्किल है। लीजिए मैं एक बार आपको सिंपल सी और दोबारा बना कर दे देता हूँ, आप भी इसको प्रैक्टिस करें जैसे मैं कर रहा हूँ, तो आपको बहुत ईजिली समझ आ जाएगा और ज़्यादा अंडरस्टैंड हो जाएगा।
ये देखिए, पहले आपको बढ़ाना इसको और फिर धीरे धीरे इसको कम कर देना। ये रही है, बस आपको वो यहाँ डॉट लगा लो कि यहाँ पे आपका जहाँ वो मैक्सिमम आएगा। ये तो वैसे बाद में लगाना होता है, मैंने आपको पहले लगा दिया ताकि ये रहे। ये देखिए, तो फिर ये लाइन इधर खींच दीजिए, जहाँ पे ये पॉज धीरे कम हो रहा जा रहा है, जहाँ ये मैक्सिमम है वहाँ ये ज़ीरो आ गया, और उसके बाद जैसे ही ये डिक्लाइन हुआ ये नेगेटिव में चला गया। ठीक है जी, सिंपल है स्टूडेंट्स, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, आप भी इसको आराम से बना सकते हो, तो इसको बनाना कोई मुश्किल नहीं है। I hope ये आपको समझ आ गया है। चलिए अब आगे चलते हैं। हम अब बात करेंगे students, law of diminishing marginal utility is a fundamental law. अब मैं आपको समझाने जा रहा हूँ law of diminishing marginal utility. ये मैं आपको उसी एग्जांपल से समझाता हूँ। Law of diminishing marginal utility, जैसे जैसे आप धीरे धीरे कोई यूनिट, कोई कमोडिटी कंज्यूम करते जाते हो, उससे मिलने वाली सेटिस्फेक्शन धीरे धीरे कम होती जाती है। आपको अब वो सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही जो आपको पहला, दूसरा, तीसरा यूनिट कंज्यूम करने पे मिल रही थी। So law of diminishing marginal utility क्या कहता है, that as more and more units of a commodity are consumed, कि जैसे जैसे आप किसी कमोडिटी के ज़्यादा से और ज़्यादा यूनिट कंज्यूम करते जाते हो, ज़्यादा यूनिट कंज्यूम करते जाते हो, एडिशनल यूनिट्स कंज्यूम करते जाते हो, उससे जो मिलने वाली मार्जिनल Utility है from every additional units must decline, को आपकी वो जो मार्जिनल Utility है डेफिनेटली कम होनी चाहिए। It happens in respect to all the goods, ये सारी गुड्स के साथ होता है और सारी सर्विसेज के साथ होता है। It is therefore called fundamental law of satisfaction. इसको हम क्या बोलते हैं, फंडामेंटल लॉ ऑफ सेटिस्फैक्शन और फंडामेंटल साइकोलॉजिकल लॉ। तो स्टूडेंट्स ये बहुत इजी लॉ है। अगर चलो अभी मैं चपाती की एग्जांपल से बाहर आके कोई और एग्जांपल दे सकता हूँ या देता हूँ आपको। फॉर एग्जांपल आपको एक टी शर्ट बहुत अच्छी लग रही है, आपने वो टी शर्ट नहीं खरीदी है, बहुत अच्छा लग रहा है, कोई शर्ट खरीदी है या कोई और बढ़िया सी ड्रेस खरीदी है, तो आपको वो पूरी की पूरी ड्रेस क्या करते हो, पहले दिन बहुत बढ़िया लगती है आपको। पहले दिन जब आप उसको कंज्यूम करते हो, यहाँ कंज्यूम का मतलब जब उसको पहनते हो तो आपको बहुत अच्छा लगता है, आपका सेटिस्फैक्शन लेवल चरम सीमा पे होता है। उस दिन आप पूरी अपनी सोसाइटी, पूरी लोकेलिटी, पूरी कॉलोनी का चक्कर लगाते हो, सबको बताते हो वाह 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 मेरे पास नई ड्रेस है, ठीक है जी। पर जब दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, पांचवें दिन लगातार लगातार उसको डालते जाते हो तो एक दिन आपका खुद मन करेगा या करता है कि यार आज मैं रोज़ यही ड्रेस डालता रहूँगा, अब चेंज कर लेते हैं। तो दूसरे, तीसरे, चौथे दिन बाद आपको वो मज़ा नहीं आ रहा, वो लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा जो आपको पहले दिन लग रहा था। अब आप उसको थोड़े दिनों के गैप के बाद डालना चाहोगे। सेम विद फॉर एग्जांपल, आप कोई मूवी देख रहे हो, कोई मूवी देख रहे हो तो आपको पहले तो बहुत अच्छी लगती है, दूसरे दिन वो उतना नहीं अच्छा लगता, तीसरे दिन फिर वही मूवी, चौथे दिन फिर वही मूवी, तो धीरे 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 उसका सेटिस्फेक्शन लेवल कम होता जाता है जब आप उसको लगातार देखते जाते हो।
राइट स्टूडेंट्स? तो बार बार उसको क-, देखने जाने से आपको अब वो उतनी अच्छी या उतनी इंटरेस्टिंग नहीं लग रही जितनी वो पहली या दूसरी बार लग रही थी। तो यहाँ सर्विसेज में मूवी की भी हम एग्जांपल ले सकते हैं। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि law of diminishing marginal utility हमारे लिए हर गुड्स या सर्विसेज में एप्लीकेबल होता है कि जैसे जैसे हम किसी कमोडिटी को कंज्यूम करते जाते हैं, उसका एडिशनल यूनिट कंज्यूम करते जाते हैं, तो उससे मिलने वाली सेटिस्फैक्शन धीरे-धीरे कम हो जाती है। सो स्टूडेंट्स, ये था हमारा Utility Analysis में Utility को लेकर Total Utility, Marginal Utility वाला पोर्शन, जिसमें law of diminishing marginal utility भी हमने डिस्कस किया है। इसी के साथ मैं इस वीडियो को कंप्लीट करता हूं। आप मेरी अगली वीडियोस देखते रहिए, ठीक है जी। हम नग-, अगली वीडियो में इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। Thank you.